दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे इसराइल के Sea Breaker missile के बारे में और साथ में ये भी जानने का कोशिश करेंगे कि क्या ऐसा missile India के लिए सूटेबल है और एक तरफ जहां पे India Israel से बड़े मात्रा में हथियारों का परचेस कर रहा है तो क्या India Israel से इन मिसाइलों का भी परचेस कर सकता है। तो दोस्तों, इसराइल के Rafael advance defence system के द्वारा एक fifth generation के long range autonomous precision guided missile को तैयार किया गया है, जिसका नाम Sea Breaker रखा गया है। और कुछ सोर्सेस के मुताबिक, खास करके Rafael सिस्टम के मुताबिक, ये शायद भारत को भी ऑफर किया जा सकता है। और ऐसे में सबसे बड़ा सवाल ये है कि भारत के पास ब्रह्मोस जैसे missile होने के बावजूद क्या भारत को ऐसे किसी fifth generation missile की आवश्यकता पड़ सकता है। दोस्तों, ये जो Sea Breaker missile है ये बेसिकली एक नेवल और artillery unit के force multiplier है और Rafael advance defence system की तरफ से अपने हाई प्रिसीजन गाइडेड सिस्टमों का इस्तेमाल करते हुए नया जनरेशन के वॉरफेयर को अंजाम देने के लिए ही इन मिसाइलों का डिजाइन और डेवलपमेंट किया गया है। Rafael advance defence सिस्टमों के तरफ से इन मिसाइलों को ऐसे बनाया गया है कि ये pin-point accuracy के साथ surgical और प्रिसीजन स्ट्राइकों को 300 किलोमीटर रेंज के स्टैंड ऑफ दूरी से अंजाम दे सके। इन मिसाइलों में Rafael advance defence system के तरफ से IIR मतलब Imaging Infra-Red seeker जैसे इक्विपमेंटों का इस्तेमाल किया गया है, जो maritime और land टारगेटों को एंगेज करने में सबसे बेहतरीन है। और इसे ऐसे बनाया गया है कि ये stationary और moving target दोनों को ही तबाह कर सकता है। Even advance anti access area denial मतलब A2/AD जैसे इक्विपमेंटों के खिलाफ भी ये लॉइटरिंग और brown water के अंदर काम कर सके। इसके अलावा ये भी जानकारी है कि previous generation के मिसाइलों में जहां पे रेडियो फ्रिक्वेंसी सीकर्स का इस्तेमाल किया जाता था, वहीं पे उसके तुलना में ये IIR seeker मिसाइलों को और अधिक इफेक्टिव बनाता है। Sea Breaker मिसाइलों को ऐसे निर्माण किया गया है कि ये कई तरीके के नेवल प्लेटफॉर्मों में फिट हो सकेगा, इवन प्लेटफॉर्म का आकार कितना भी छोटा हो। रिपोर्टों के मुताबिक इसे fast attack missile boat से शुरू करके कॉर्वेट और फ्रिगेट जैसे जहाजों में भी लगाया जा सकेगा और इसके ऐसे भी वर्जन हैं जो शोर डिफेंस को भी इंश्योर करने में सक्षम होगा। इवन इसे Rafael के ही बनाया हुआ मोबाइल स्पाइडर लॉन्चरों के साथ भी तैनात किया जा सकेगा। Rafael डिफेंस के मुताबिक इसके जो बैटरी आर्किटेक्चर है इसे ऐसे निर्माण किया गया है कि ये ग्रुप में भी इस्तेमाल हो सकेगा और स्टैंड अलोन तरीके से मतलब अकेला ही इस्तेमाल होने में सक्षम है। और इसके लिए इसके बैटरी आर्किटेक्चर में इंटीग्रेटेड सॉल्यूशन जैसे कि कमांड एंड कंट्रोल यूनिट और अलग अलग तरीके के सेंसर्स को कस्टमाइज करके इस्तेमाल किया गया है। दोस्तों, Sea Breaker missile में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टमों को लगाया गया है ताकि ये डीप लर्निंग और डेटाबेस सेंस मैचिंग को इस्तेमाल कर सके। इसके अलावा इसके यूनिक कॉम्बैट परफॉर्मेंस में Rafael डिफेंस टेक्नोलॉजी के कई तरीके के इक्विपमेंट शामिल है, जैसे कि इसके ऑटोमेटिक टारगेट एक्विजिशन सिस्टम और ऑटोमेटिक टारगेट रिकॉग्निशन सिस्टम। इसके अलावा इस मिसाइल में ईसीएम, इम्यून और जैम रेजिस्टेंस इक्विपमेंटों को लगाया गया है, जो एक तरीके से मिसाइलों को इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर एनवायरनमेंट में भी इस्तेमाल करने का एक बहुत बड़ा एडवांटेज देता है। दोस्तों, ये मिसाइल ब्रह्मोस जैसे सुपरसोनिक तो नहीं है, लेकिन रिपोर्टों के मुताबिक ये हाई सबसोनिक मिसाइल है जो 250 पाउंड के ओवरहेड को कैरी कर सकता है और ये इतना ओवरहेड है कि एक ही बार में किसी भी बड़े टारगेट को पूरा पूरी तबाह कर सकता है। दोस्तों, इसराइल के कंपनी के द्वारा मिसाइल के डेवलपमेंट के समय मिसाइल के आकार के ऊपर भी बारीकी से ध्यान रखा गया है ताकि मिसाइल काफी अधिक स्टेल्थी हो सके। मिसाइल को सिलेंडर के शेप में तैयार किया गया है और कम से कम इसमें उभार रखा गया है ताकि मिसाइल राडार में अपने सिग्नेचर को छुपा सके। दूसरी तरफ मिसाइल को स्टेबल रखने के लिए इसमें दो फिन्स का इस्तेमाल किया गया है और इसका जो बूस्टर है उसे ऐसे बनाया गया है कि यह लॉन्च के दरमियान भी इतना अधिक स्टेल्थी रहे कि दुश्मन के राडार लॉन्च के दरमियान मतलब बूस्टर इस्तेमाल होने के दरमियान भी इसे आसानी से डिटेक्ट ना कर सके। कुल मिला के इन मिसाइलों में स्टेल्थ फीचर और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसे टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के कारण से इन मिसाइलों को नेक्स्ट जनरेशन के मिसाइल का दर्जा दिया जा रहा है, जबकि इजरायली मीडिया के मुताबिक ये fifth-generation के मिसाइल है। दोस्तों, अब बड़ा सवाल ये है कि मिसाइल चाहे कितना भी अधिक फीचर से लैस हो, अगर इन मिसाइलों को भारत को ऑफर करने का तैयारी किया जा रहा है तो सबसे बड़ा सवाल है कि क्या भारत को ऐसे मिसाइलों की आवश्यकताएं है। दूसरी तरफ अगर सेकेंडरी सवाल को देखा जाए तो इन मिसाइलों को भारत के एग्जिस्टिंग मिसाइलों के साथ कंपेयर किया जा सकेगा ताकि ये जानने में मदद मिले कि भारत को ऐसे मिसाइलों की आवश्यकता है कि नहीं। और ऐसे मिसाइलों में सबसे प्रमुख है भारत के brahmos missile, जो ऑलरेडी दुनिया के सबसे खतरनाक तरीन या फिर सबसे एडवांस तरीन मिसाइल का दर्जा हासिल कर चुका है। दोस्तों, अगर देखा जाए तो Sea Breaker missile को सबसे पहले भारत के ब्रह्मोस मिसाइलों के साथ इसके लॉन्च प्लेटफॉर्म के बेस पे कंपेयर किया जा सकता है। Sea Breaker मिसाइलों को खास करके नेवी के छोटे-छोटे जहाज या बड़े आकार के जहाज से दागने के लिए ही डिजाइन किया गया है, जिनमें fast पेट्रोल बोट, कॉर्बेट और फ्रिगेट जैसे जहाज शामिल हो सकता है। दूसरी तरफ इसके लैंड बेस्ड वर्जन इसराइल के द्वारा निर्माण किया हुआ स्पाइडर एयर डिफेंस मिसाइल लॉन्चरों से भी दागा जा सकता है, जो भारत के द्वारा भी इस्तेमाल किया जा रहा है। और आप लोगों को मैं पहले ही बता चुका हूँ कि इन मिसाइलों के जो लॉन्चर आर्किटेक्चर है उसे ऐसे बनाया गया है कि ये स्टैंड अलोन तरीके से भी इस्तेमाल हो सके और ग्रुप में भी इस्तेमाल हो सके। जबकि लॉन्च प्लेटफॉर्म के बाद सबसे बड़ा कंपेरिजन के सेक्टर है इसका रफ्तार। रिपोर्टों के मुताबिक Sea Breaker एक हाई सबसोनिक मिसाइल है, जबकि रफ्तार के मामले में ही अगर इसे ब्रह्मोस के साथ कंपेयर किया जाता है तो ये ब्रह्मोस से मात खा जाता है। दोस्तों, brahmos missile एक सुपरसोनिक मिसाइल है, मतलब इसका रफ्तार Sea Breaker missile से खाली अधिक नहीं बल्कि कई गुना अधिक है। रिपोर्ट के मुताबिक ब्रह्मोस दुनिया का पहला और एकमात्र सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है जिसे Sea Breaker के जैसे कुछ गिने चुने प्लेटफॉर्म से नहीं बल्कि हर तरीके के प्लेटफॉर्म से दागा जा सकता है, चाहे वो समुद्र के ऊपर तैरने वाले जहाज हो या फिर जमीन से दागे जाने वाले लॉन्चर हो।
इवन इसके कैनिस्टर लॉन्च वर्जन होने के बदौलत ये सबमरीन से भी दागा जा सकता है और छोटे से एरिया में बने हुए लॉन्च पैडों से भी दागा जा सकता है। इवन हाल ही में इन मिसाइलों के एयर लॉन्च वर्जनों को भी इंडियन एयरफोर्स में ऑपरेशनली शामिल किया गया है, जो ये साबित करता है कि ब्रह्मोस मिसाइल तीनों डायमेंशन से दागने में सक्षम है। दोस्तों, इसके बाद जो सबसे बड़ा फैक्टर आता है वो है मिसाइल के रेंज को लेके। वैसे अगर देखा जाए तो ब्रह्मोस मिसाइल के जिन वर्जनों को लैंड बेस और नेवल प्लेटफॉर्म में तैनात किया गया है, उसका रेंज और Sea Breaker मिसाइलों के रेंज लगभग एक है, लेकिन ब्रह्मोस मिसाइल Sea Breaker के तुलना में रेंज के मामले में जल्द ही आगे चला जाएगा। इवन इसके air launch version already range के मामले में Sea Breaker से आगे है, तो वहीं पे एक्सटेंडेड रेंज वर्जन के जिन मिसाइलों का तैयारी किया जा रहा है वो इनिशियली साढ़े चार सौ और उसके बाद छह सौ, आठ सौ और हजार किलोमीटर या उससे भी अधिक रेंज के मिसाइलों में परिवर्तित होगा। एक्सटेंडेड रेंज ब्रह्मोस वर्जनों में भारत द्वारा अधिक दूरी तक मार करने वाले ब्रह्मोसों के ऊपर सफलतापूर्वक कई हद तक काम किया जा चुका है और जल्द ही इसके extended range version Indian arm forces में ऑपरेशनल हो जाएगा। जबकि Sea Breaker मिसाइलों को लेकर भी Rafale एडवांस डिफेंस सिस्टम के तरफ से ये दावा किया गया है कि ये कस्टमरों की आवश्यकताओं को देखते हुए एयर लॉन्च वर्जन में भी तब्दील हो सकता है, जबकि Rafale डिफेंस सिस्टम के तरफ से इन मिसाइलों की रफ्तार को भी बदलते हुए सुपरसोनिक रफ्तार में कन्वर्ट किए जा सकने का दावा किया जा रहा है। दोस्तों, Sea Breaker missile को अगर ब्रह्मोस मिसाइल की तुलना में किसी एक सेक्टर में सबसे अधिक एडवांटेज है तो वो है इसका वजन। रिपोर्टों के मुताबिक Sea Breaker मिसाइलों के वजन करीब करीब 400 किलोग्राम के आसपास है, तो वहीं पे ब्रह्मोस मिसाइलों का वजन ढाई हजार से 3000 किलोग्राम के आसपास है। पर दोस्तों, इस वजन के कारण ब्रह्मोस मिसाइल को दो तरीके का बेनिफिट है, जिनमें एक तो इसका रफ्तार और रेंज है, तो वहीं पे दूसरी तरफ इसका ओवरहेड का क्षमता है। दोस्तों, Rafale एडवांस डिफेंस सिस्टम का ये भी दावा है कि इसमें स्पाइस 2000 बमों के जैसे डीप लर्निंग सिस्टम और आधुनिक जमाने के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टमों को लगाया गया है, तो वहीं पे मिसाइलों के स्टेल्थ फीचर को लेके भी Rafale एडवांस डिफेंस सिस्टम की तरफ से बड़े दावा किया जाता है। पर दोस्तों, इन फीचरों के बावजूद ये मिसाइल ब्रह्मोस के बराबरी नहीं कर सकता है, क्योंकि ब्रह्मोस का जो रफ्तार है वो ये सभी चीजों को पीछे छोड़ देता है। खास करके दुश्मन के एयर डिफेंस सिस्टमों के खिलाफ ब्रह्मोस जिस तरीके से कारगर है वो शायद अन्य कोई मिसाइल हो सके। इवन ब्रह्मोस के रफ्तार इतना अधिक है कि इसके रिएक्शन टाइम किसी भी दुश्मन के एयर डिफेंस सिस्टमों के लिए काफी नहीं होगा इन मिसाइलों को रोकने के लिए। दूसरी तरफ इन सभी चीजों के बावजूद ब्रह्मोस मिसाइलों को काफी लो प्रोफाइल बनाया गया है और ये समुद्र के सतह से लग के उड़ सकता है, जो मिसाइलों को दुश्मन के रडार से बचाने में काफी हद तक सक्षम है। दोस्तों, कुल मिला के फिलहाल अगर देखा जाए तो Rafale एडवांस डिफेंस सिस्टम के ये Sea Breaker missile इसके वजन के कारण काफी हद तक आकर्षित हो सकता है, लेकिन एक बार ब्रह्मोस के एयर लॉन्च वर्जनों के तैयारी के बाद शायद ही ऐसे मिसाइल और भारत की आवश्यकता के अंतर्गत आ सकेगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।